नमस्कार आप सभी का स्वागत है ट्रेवल से जूड़ी जानकारी प्रदान करते चैनल पॉपकॉन ट्रिप में आज के वीडियो में है दुनिया भर में परेटकों की चुरिंदा पसंदों में से एक इस्थान नेपाल की राज़ानी काटमांडू से लगभग 200 किलिमेटर की दूरी परिस्थित विस्प्रसिद परेटक इस्थल पोखरा हिमालाई की तराई में बसा पोखरा नेपाल का एक प्रमक परेटक इस्थल है सिमित छेत्र में जब असिमित खुपसूर्ती का लुट्फ लेना हो तो आपके लिए यहाँ एक आदर्स इस्थान है इस वीडियो में आप जानेंगे पोखरा क्यों है इतना खास यहां के आगरसन आने का अच्छा समय कैसे यहां पहुँचें साथ ही नेपाल और भारत के अनिधार में के स्थलों जैसे चारधा मुत्राखंट, कासी और भारत सीमा परस्थित मंदर, पूना गिरी और कई परेटे के स्थल जैसे आगरा, रेसिकेस, ननितालों से जुड़ी जनकारी देते वीडियोज भी आप पॉपकॉन ट्रिप चैन साथ ही आप यहाँ ट्रेकिंग, राफ्टिंग, पेरागलाइडिंग जैसी एडवेंचर एक्टिविटीज में भी सामिल हो सकते हैं फ्यूबा जील, महेंद्र गुफा, वाराही मंदर, देविस फॉल, गुपतेश्वर गुफा, पोग्राम मुजियम, बिंध्य वासनी मंदर, इंटरनेशनल माउंटेइन मुजियम इसके अलावा पुराना बजार, सारंगे कोट, सांती स्थूप, अन्नपुर्णा, तितली संग्राले पोग्रा, पोग्रा के कुछ आकरसन है इसक्रीन में आप देख रहे हैं पोग्रा में की चा सकने वाली अक्टिविटीज और यहां के आकरसनों की सूची पोग्रा के आकरसनों में से एक है फ्यूबा जील, लगभग डेड़ किलोमेटर लंबी यहां जील नैपाल की दूसरी सबसे बड़ी जील है जील के सांत पानी में पहाडियों की परचाई की कुपसुरत चटा देखते ही बनती जील की सुन्दरता का आनन्द उठाने के सांसान, खाने का मज़ा भी यहां लिया जा सकता है यहां पर बोटिंग का एक अपना ही आनन्द है अब जानते हैं, बेस्ट टाइम टू विजिट पोग्रा नैपाल पोग्रा जाने का सबसे अच्छा समय सितंबर से नौंबर और फिर मई की सुरवात में है यहां समय आपकी यात्रा के लिए बहत सुखद रहेगा क्यूंकि दिसंबर और जनवरी में यहां काफी ठंड परती है और मई से अगस्थ तक बहुत बारिश होती है अब जानते हैं पोग्रा कैसे पहुँचे है यदि आप काफ़ांडू से पोग्रा आ रहे हैं तो आप परेटक बस या टेक्सी ले सकते हैं जो नियमी तंदराल पे आपको काफ़ांडू से यहां के लिए मिल जाती है पोग्रा के लिए टेक्सीज, आसपास के शहरों और भारत से भी उपलब्द है नैपाल में फिलाल रेलवे सेवा उपलब्द नहीं है इसके अलावा आप काफ़ांडू एरपोर्ट से भी पोग्रा एरपोर्ट तक फ्लाइट ले सकते हैं अगर आप भारत से पोख़ा आना चाहते हैं तो आपको गोरखफुर या फिरवाराणसी से बस ब्स मिल जाएगी जो आपको काफ़ांडू तक ले जाएंगी इसके बाद आपको काफ़ांडू पोख़ा के लिए बसें बहुत आसानी से मिल जाएंगी जो लगभग साथ घंटे के समय लेंगी यहां पर आप किसी भी ट्रेवल एजन्ट की मदद से भी बस बुक कर सकते हैं नई दिल्ली से काटमंडू के लिए सीधी बस सिवा भी है इस पूरी यात्रा में लगभग 30 घंटे लगते हैं नेपाल के अन्नी परेटक स्तलों और प्रवेश से संबंधित जानकारी दिता वीडियो का लिंक आपको वीडियो के उपर हिससे और पॉपकॉर्ण ट्रिप चैनल में मिल जाएगा उमीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही ट्रेवल से जुड़े वीडियो देखने के लिए पॉपकॉर्ण ट्रिप चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकान में क्लिक कर अल आप्शन में भी क्लिक करने हैं जिससे इस चैनल में आने वाली किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन को आप मिश ना करें फिर में लेंगे एक और इस्तान की जानकरी देते वीडियो के साथ पॉपकॉर्ण ट्रिप चैनल में धन्यवाद